नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Viral Mehta है और मैं इंडस्ट्रियल ट्रेनर हूँ। आज हम बात करने वाले हैं लेथ मशीन में जो थ्रेडिंग ऑपरेशन होता है, वो थ्रेडिंग ऑपरेशन के लिए जो भी गियर यूज होता है वो गियर का कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो आज हम देखेंगे कि लेथ में GEAR CALCULATION कैसे होता है। दोस्तों, लेथ मशीन में थ्रेडिंग ऑपरेशन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण ऑपरेशन है। जो भी स्किल्ड यानी कि अनुभवी कारीगर रहता है वही सही तरीके से थ्रेडिंग कर सकता है, क्योंकि थ्रेडिंग में टूल, एंगल और गियर का कैलकुलेशन बहुत ही सटीक तरीके से करना पड़ता है, तो ही गियर में थ्रेडिंग ऑपरेशन सही तरीके से होता है। क्योंकि थ्रेडिंग करने के बाद जो भी पार्ट हम बनाते हैं उसको किसी दूसरे पार्ट में फिट करना रहता है। अगर थ्रेडिंग ही सही तरीके से नहीं हुआ है तो वो पार्ट दूसरे पार्ट में बैठेगा ही नहीं। तो आज हम देखेंगे कि जैसे थ्रेडिंग ऑपरेशन करते हैं उसके लिए गियर का कैलकुलेशन हम inch में और mm में कैसे करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि थ्रेड्स कितने टाइप के रहते हैं। तो थ्रेड्स यहाँ पे मैंने दो टाइप के दिखाए हैं। सबसे पहला है inch थ्रेड और दूसरा है मैट्रिक थ्रेड। Inch थ्रेड में TPI से कैलकुलेशन होता है, यानी थ्रेड पर inch, एक inch में कितने थ्रेड्स आते हैं उसको हम three eight, one by two या तो पाँच सोलह, वो अलग-अलग तरीके से हम उसको कैलकुलेट करते हैं। दूसरा है mm थ्रेड। mm में हम एम टेन, एम सिक्स और एम सिक्सटीन ऐसे अलग-अलग एम से शुरू होने वाले जो भी थ्रेड्स है उसको हम मैट्रिक थ्रेड कहते हैं। मैट्रिक थ्रेड का एंगल रहता है सिक्सटीन डिग्री, सिक्सटी डिग्री और inch थ्रेड का एंगल रहता है 55 डिग्री। तो उसके हिसाब से ही हम टूल के गिनती करेंगे तो ही हमारा थ्रेड सही आएगा। दोस्तों, यहाँ पे मैंने दिखाया है कि थ्रेड को हम चेक कैसे करते हैं। तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड पे हम देखेंगे कि जो भी ड्राइंग है उसमें मेजर डायमीटर, माइनर डायमीटर यानी बड़ा डायमीटर, अंदर का छोटा डायमीटर, पीच जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है पीच। तो पीच का कैलकुलेशन कैसे करते हैं। थ्रेड अगर हमने मशीन पे कैलकुलेट करके बना दिए और उसके बाद हमको चेक करना है तो चेक करने के लिए ये थ्रेड चेकिंग गेज का यूज़ होता है। और चेक कैसे करते हैं वो यहाँ पे मैंने फोटो में दिखाया है। थ्रेड हमारा जो भी प्रोडक्ट के ऊपर हुआ है उसके ऊपर वो गेज रख के हम चेक कर सकते हैं। यहाँ पे एक थ्रेडिंग का मैंने एक छोटा सा वीडियो दिखाया है कि टूल आगे चलता रहता है, वो जो भी गियर का कैलकुलेशन किया है उसके हिसाब से, और प्रोडक्ट के ऊपर हमारा जो भी पार्ट है उसके ऊपर थ्रेडिंग ऑपरेशन होता है। लेफ्ट हैंड साइड पे यानी कि आपके बाएँ तरफ जो भी लेथ मशीन चला रहे हो उसके लेफ्ट हैंड साइड पे एक कवर रहता है, वो कवर के अंदर एक चार्ट रहता है। वो थ्रेडिंग चार्ट हर एक साइज में जो भी गियर करना है कैलकुलेट वो दिखाया रहता है। अगर आपके पास थ्रेडिंग चार्ट नहीं है या तो कोई ऐसा थ्रेडिंग करना है कि जिसमें ये चार्ट में नहीं दिया है, तो आज हम उसकी कैलकुलेशन हम आगे देखेंगे।
तो यहाँ पे थ्रेडिंग चार्ट है, दूसरा यहाँ पे मैंने दिखाया है लीड स्क्रू, यानी जो भी एक स्क्रू रहता है लेथ में उसको लीड स्क्रू कहते हैं। वो लीड स्क्रू के हिसाब से ही हमारा थ्रेडिंग का कैलकुलेशन होता है। तो मशीन पे ये फोटो दिखा है, जो कवर के अंदर हमारा चार्ट है वो है, वो चार्ट के सामने गियर का फोटो दिखा है, जैसे ए बी सी डी, चार गियर है हमारा, ए बी सी और डी, ये चारों गियर हमको कैलकुलेट करना है आज। यहाँ पे उसका मैंने ड्राइंग दिखा है, जो ए गियर है वो चक के साथ अटैच रहता है, ए के साथ बी गियर जुड़ा हुआ है और बी और सी दोनों गियर एक साथ रहते हैं और सी के साथ हमारा डी गियर जुड़ा होता है। जो डी गियर है वो लीड स्क्रू के साथ अटैच रहता है। तो आज हम देखेंगे कि पहले चार TPI वाले लीड स्क्रू में उसका कैलकुलेशन कैसे करें। तो हमको यहाँ पे तीन चीज़ों का सबसे बड़ा ध्यान देना है कि inch में है थ्रेडिंग या तो mm में थ्रेडिंग है। हमारा लीड स्क्रू जो भी लेथ मशीन का है उसमें चार TPI है कि छः TPI है। तो चार TPI या तो छः TPI पहले हम देखेंगे, inch में थ्रेडिंग करना है कि mm में थ्रेडिंग करना है वो हम देख लेंगे। और जो भी टूल ग्राइंडिंग कर रहे हैं, टूल हम जो घिस रहे हैं वो inch या तो mm के एंगल के हिसाब से परफेक्ट होना चाहिए। तो आज हम देखेंगे कि चार TPI वाला जो लीड स्क्रू है उसमें GEAR CALCULATION कैसे करें। यहाँ पे मैंने फोटो में आपको दिखाया है कि चार TPI वाला लीड स्क्रू कहाँ कैसे चेक कर सकते हो आप। तो सबसे पहले हम देखते हैं चार TPI वाला लीड स्क्रू है उसमें हम mm में टैपिंग करना है। अगर मुझे mm में टैपिंग करना है यानी एम सोलह, एम सिक्स, एम टेन जो भी थ्रेडिंग करना है, अगर मेरा लीड स्क्रू चार TPI है तो उसको हम कैसे कैलकुलेट करें। तो यहाँ पे मेरे पास दो चीज़ है, एक तो चार TPI वाला लीड स्क्रू है और मुझे थ्रेडिंग करना है तीन mm पीच में। तो यहाँ पे मैंने फॉर्मूला दिखाया है, वो आप लिख सकते हो। जो भी पहला गियर है और लास्ट वाला गियर है यानी चार नंबर ए और डी, उसको हम कैसे ढूंढे। तो यहाँ पे आप फॉर्मूला है तो आप लिख लो, थ्रेड कटिंग पीच यानी मेरा यहाँ पे तीन mm का पीच कटिंग करना है, उसको डिवाइड करेंगे हम लीड स्क्रू के पीच के साथ यानी चार TPI के साथ, और उसको मल्टीप्लाई करेंगे पाँच डिवाइड बाई एक सौ सत्ताईस से। तो यहाँ पे हो गया मेरा तीन mm जो लीड थ्रेडिंग करना है वो वन बाई फोर, यानी जो भी TPI में लीड स्क्रू रहता है उसको हम वन बाई फोर यानी एक को चार के साथ भाग देंगे, उसको मल्टीप्लाई करेंगे पाँच बाई वन ट्वेंटी सेवन। तो चार यहाँ पे जो नीचे है उसको हम ऊपर लाएंगे यानी three multiply by four multiply by five हो जाएगा, और उसके डिवाइड में रहेगा नीचे वन बाई वन ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे आंसर हो गया मेरा, जवाब आया सिक्सटी अपॉन वन ट्वेंटी सेवन यानी साठ के नीचे एक सौ सत्ताईस। तो साठ हो गया हमारा पहला वाला ए नंबर का गियर और एक सौ सत्ताईस हो गया मेरा लास्ट वाला गियर। बीच का जो भी बी और सी गियर है वो दोस्तों कोई भी आप गियर उसमें जो सेट होता है वो आप लगा सकते हो। तो तीन एम एम अगर मुझे थ्रेडिंग करना है, तीन mm का थ्रेडिंग करना है और मेरा लीड स्क्रू है चार TPI का, तो ये फॉर्मूला से आप इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। आपको जो भी टाइप का mm थ्रेड करना है, एक बार आप इस फॉर्मूला में लगाइए और आप चेक करिए कि वो थ्रेडिंग के लिए अलग अलग गियर कैसे मिल रहे हैं और वो गियर को आप मशीन में फिट करके एक बार आप थ्रेडिंग का mm में ट्रायल लीजिए। दूसरा देखते हैं हम, चार TPI वाला लीड स्क्रू है और उसको हम मुझे TPI में ही थ्रेडिंग करना है, यानी लीड स्क्रू भी TPI में है और थ्रेडिंग भी मुझे TPI में है, यानी inch में ही करना है। तो उसके लिए थोड़ा फॉर्मूला हमारा चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिखा है कि चार TPI का मेरा लीड स्क्रू है और दस TPI का थ्रेड कटिंग करना है, यानी मुझे थ्रेड कटिंग करना है दस TPI का और लीड स्क्रू है चार TPI का। तो पहला और आखिरी गियर ही ढूंढना है मुझे। सबसे पहला हो जाएगा थ्रेड कटिंग का पीच, उसके मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे हम लीड स्क्रू का TPI और मल्टीप्लाई हम करेंगे दस बाई दस का, यानी ऊपर भी दस नीचे भी दस। तो inch में है लीड स्क्रू तो उसको करेंगे वन बाई फोर और TPI दस TPI का मुझे थ्रेडिंग करना है तो वो हो गया वन बाई टेन। तो चार जो नीचे है वो ऊपर आ जाएगा, दस ऊपर है वो नीचे चला जाएगा, यानी चार मल्टीप्लाई बाई टेन और चार multiply by ten multiply by ten, यानी ऊपर आ गया चालीस नीचे आ गया सौ, यानी पहला गियर हो गया मेरा चालीस का और लास्ट वाला गियर चार नंबर डी गियर हो गया मेरा सौ का। तो पहला गियर और लास्ट गियर मुझे मिल गया तो सी और डी मैं कोई भी गियर सेट कर सकता हूँ। तो दोस्तों ये भी थ्रेडिंग में भी आप अलग अलग टाइप के, जैसे वन बाई टू है, फाइव सिक्सटीन है, कोई भी गियर आप उसमें सेट कर सकते, एक बार चेक कर सकते हो। दोस्तों आज के वीडियो में हमने देखा कि थ्रेडिंग ऑपरेशन में अलग अलग टाइप के कितने थ्रेड रहते हैं, जैसे inch है और mm थ्रेडिंग है। दूसरा उसमें हमने देखा कि चार TPI वाला लीड स्क्रू है हमारे पास, तो चार TPI वाले लीड स्क्रू में mm का थ्रेडिंग करना है तो फॉर्मूला क्या है और उसका कैलकुलेशन कैसे होता है। ऐसे ही हमने दूसरा देखा कि चार TPI वाला लीड स्क्रू है और हमको inch में यानी कि TPI में ही थ्रेडिंग करना है तो उसका कैलकुलेशन कैसे होता है, वो दोनों हमने इस वीडियो में चार TPI वाले लीड स्क्रू में देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे छह TPI वाला लीड स्क्रू है हमारे पास तो inch में और mm में थ्रेडिंग कैसे करते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you.